हेलो स्टूडेंट्स, तो today we are going to start chapter five class tenth. This is arithmetic progression. तो arithmetic progression ये चैप्टर करेंगे। ये बहुत इजी चैप्टर है सीबीएसई की तरफ से जो आपके सिलेबस में इंट्रोड्यूस किया हुआ है। तो देखिए सबसे पहले arithmetic progression होता क्या है। फर्स्ट पार्ट इज इंट्रोडक्शन, ठीक है। इसका इंट्रोडक्शन वाला पार्ट करते हैं कि ये होता क्या है। इंट्रोडक्शन में क्या है, आपके पास एक नंबर है, ठीक है। मान लो नंबर आपके पास two four six eight ten up to so on ये नंबर जा रहे हैं और लास्ट में मैंने ये इसको वन थाउजेंड पे कंप्लीट कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये मेरे पास नंबर आ गए, ओके। तो ये नंबर जो वन थाउजेंड तक आए हैं ये कितने नंबर है, और इस जो मैं ये मैंने जो लाइन लिखी है इस लाइन को बोलते हैं हम सीक्वेंस, ठीक है। ये आपके पास एक सीक्वेंस तैयार होगी, ठीक है। तो सीक्वेंस को सीरीज़ बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, अगर आपको इसको सीरीज़ में कन्वर्ट करना है तो आपने क्या करना है, इसी सी-, सीक्वेंस के अंदर कोई ना कोई रिलेशन एस्टेब्लिश करना है, जैसे two plus four plus six plus eight plus ten. अब देखिए इस सारी इस सीक्वेंस के अंदर मैंने एक प्लस या माइनस इंट्रोड्यूस करके कुछ भी आप इंट्रोड्यूस कर सकते हो। इस सीक्वेंस को हमने बना दिया सीरीज़। अब इस सीरीज़ में आपको क्या दिखाई दे रहा है, हमें पता है कि देखिए अगर मैं फर्स्ट डिफरेंस निकालूंगा, this is D one difference, D stands for difference, four में से टू माइनस करूंगा तो मेरा आंसर आएगा टू। चलिए सेकंड डिफरेंस निकालते हैं। सेकंड डिफरेंस के लिए आपको इसमें से ये निकालना है, थर्ड टर्म में से second, this is six minus four, ये भी कितना आ रहा है टू। ऐसे तीसरी बार डिफरेंस निकाल के देखते हैं, this is eight minus six. तो हर बार डिफरेंस आपका कितना निकल के आ रहा है, तो आंसर टू निकल के आ रहा है। तो ऐसी सीरीज़ जिसको पंजाबी में अंक गणित लड़ियाँ भी बोलते हैं, तो ऐसी सीरीज़ जो है इस सीरीज़ को हम बोलते हैं Ap series, जिसके अंदर डिफरेंस सारा सेम हो, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले आपको स्टडी करना होगा कि इसको हम कैसे कैसे कौन कौन के फॉर्मूले से सॉल्व कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल देखिए, आपको मैं एक क्वेश्चन देता हूँ। क्वेश्चन है कि इससे जो आपने ये मैंने सीरीज़ लिखी है इसमें टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, टोटल नंबर ऑफ टर्म्स, ठीक है, ये आपने बताना टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है। जैसे यहाँ पे कितनी दिखाई दे रही है, one two three four five and last में सोच के सेवन दिखाई दे रही है, पर एक्चुअल में कितनी है, ठीक है। तो total number of terms find out करने के लिए हमारे पास एक फॉर्मूला है, this is A N is equal to A plus N minus one into D, ठीक है। तो ए क्या होता है इस फॉर्मूले में, ये जो ए है, ए होता है आपका बच्चों first term, this is first term, ठीक है। और फर्स्ट टर्म हमारे पास यहाँ पे इस सीरीज़ के अंदर ये था आपका क्वेश्चन था, ठीक है। तो ये फर्स्ट टर्म आपके पास टू है, तो यहाँ पर मैं ए की वैल्यू टू पुट करूँगा। एन मुझे पता नहीं है, एन तो मुझे कैलकुलेट करना है कितने नंबर ऑफ टर्म्स है इसके बीच में, one two three four five six, छः टर्म दिखाई दे रही हैं, बट टोटल कितनी है ना, दो से लेके वन थाउजेंड तक कितनी है ये नहीं हमें पता, वो हमें कैलकुलेट करना है। डिफरेंस आपने निकाले थे, डिफरेंस आपका टू आया था।
Here is A N, या आप ए एन भी लिख सकते हो, ए एन की जगह आप एल भी यूज़ कर सकते हो। This is your last term, ठीक है, जो आपको सीक्वेंस दे रखी है इसकी लास्ट टर्म कौन सी है। तो here last term is one thousand, तो मैं यहाँ पे वन थाउजेंड पुट करूँगा। चलिए अब इसको कैलकुलेट करते हैं। कैलकुलेट कैसे करेंगे, तो कैलकुलेट करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर थाउजेंड है, ये टू प्लस में है, एन आपने एन निकालना है ना, एन के साथ देखो एन के साथ ये प्लस में है टू, तो इधर आके माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला इक्वल टू ऐसे ही, और यहाँ पर आएगा N minus one into two, तो ये आ गया बेटा नाइन नाइन एट, तो यहाँ पे एन माइनस वन, ये इस पूरे फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई में है, मल्टीप्लाई वाले टर्म इधर आके क्या हो जाएगी, डिवाइड, ठीक है। तो नेक्स्ट ये था जो है इसको डिवाइड कर दिया, क्या जाएगा four, okay this is nine, this is nine, four ninety nine, N minus one, ये माइनस वन है, माइनस वन इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो बन जाएगा फाइव हंड्रेड। तो आपके पास पूरी सीक्वेंस में कितनी टर्म्स थी, तो आंसर है फाइव हंड्रेड टर्म्स थी, ठीक है। तो ये जो फॉर्मूला हमें बना के दिया, this is the first formula. अब आपके पास सेकंड जो इशू है इसमें लेके अगर मैं आपको बोलूँ कि इसको ऐड करके बताओ, तो आप क्या करोगे, two plus four six, six plus six twelve, twelve plus eight twenty eight, ऐसे ऐड करते चले जाओगे, वन थाउजेंड तक ऐड करोगे तो शाम तो हो ही जाएगी ना आपको, सुबह से लगे हुए। तो हमें ये नहीं करना, तो हमें इसको ऐड करना है बाय यूजिंग द फार्मूला. तो वो फॉर्मूले कौन से हैं, तो एडिशन के लिए हमारे पास दो फॉर्मूले हैं। तो see formula for addition, this is first formula, S N, S N stands for sum, हमने सम करना है। सम के लिए कौन कौन से फॉर्मूले हैं, sum of Ap series, ठीक है, ये जो Ap series है इसका सम करना है। तो सम के लिए कौन से फॉर्मूले हैं, तो फर्स्ट फॉर्मूला है S N is equal to N by two, two A plus N minus one into D, ये फर्स्ट फॉर्मूला है हमारे पास। और सेकंड फार्मूला क्या है, इसी में मैं आपको सेकंड फार्मूला भी करके दिखाता हूँ। तो सेकंड आप ऐसे भी कर सकते थे, S N is equal to N by two A plus A N, इससे भी आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा ऐड। तो कैसे करेंगे, सी here, तो एन, एन आपने कितना निकाला था, दिस इज योर फाइव हंड्रेड, तो five hundred divide by two, two A, A आपकी फर्स्ट टर्म थी सीक्वेंस के अंदर, तो ए कितना था, तो यहाँ पर देख सकते हैं ए इज टू here, तो यहाँ पे two plus this is again five hundred minus one, difference is two, तो डिफरेंस आपका कितना आया था, डिफरेंस यहाँ पे टू आया था। तो इसको सॉल्व करते हैं, तो चलिए सॉल्व करने में क्या मिलेगा, दिस इज टू फिफ्टी फोर, ये आपका आ जाएगा four ninety nine, four ninety nine को टू से मल्टीप्लाई करोगे, दिस इज नाइन नाइन एट, ठीक है। ये बन जाएगा टू फिफ्टी इंटू ये आ जाएगा वन ज़ीरो ज़ीरो टू, तो ये एक फैक्टर बन रहा है, तो ऐड करने पे आपको इतना मिलेगा। तो टू फिफ्टी को जब इससे आप मल्टीप्लाई करोगे तो मल्टीप्लाई करने पे आपको मिलेगा two fifty into one zero zero two, this is two five zero and five zero zero. तो नियर अबाउट this term ये आपकी कैलकुलेट करके आ जाएगी, ठीक है। अब इसी को दूसरे फॉर्मूले से कैलकुलेट करके जाता हूँ। This is S N, N आपका फिर से फाइव हंड्रेड था and here is two, A two था आपका फर्स्ट टर्म और लास्ट वाले टर्म आपकी वन थाउजेंड थी। तो ये भी कितना आ रहा है देखिए, ये आ रहा है आपका टू फिफ्टी, इसकी कटिंग करेंगे आप और ये आ जाएगा आपका वन ज़ीरो ज़ीरो टू। तो देखिए two fifty one zero zero two, two fifty one zero zero two, ये फिर से वही आ जाएगा टू फाइव। तो इतनी जो सबका सम इतना निकल के आ रहा है। मतलब जब आप पूरी सीक्वेंस को ऐड कर दोगे, ये जो पूरी सीक्वेंस है ना two plus four plus six plus eight plus ten, ये सभी को ऐड करने पे सभी को कंप्लीट, तो इतना सम निकल के आ रहा है। तो देखिए ये आप लोगों के लिए तो पाँच दस मिनट की बात होगी। इसके पीछे एक्चुअली स्टोरी क्या है, हमारे पास एक बहुत फेमस मैथमेटिशियन है गॉस, जिन्होंने इस पर बहुत सारी थ्योरम्स लिखी हुई हैं। जब गॉस ने ना ये फॉर्मूले बनाए थे, गॉस है, ठीक है, तो इन्होंने जब ये फॉर्मूले बनाए थे तो ये एक्चुअली उस वक्त स्कूल में पढ़ते थे, ये स्कूल के बच्चे स्टूडेंट थे। तो इनके टीचर इनको बार बार ना एक प्रॉब्लम दे रहे थे। वो प्रॉब्लम क्या दे रहे थे, वो कुछ ऐसे उनको बार बार बोल रहे थे कि आप टू में फोर ऐड करो, फोर में सिक्स ऐड करो, सिक्स में एट ऐड करो। जैसे पहला वन, वन में फिर टू ऐड करो, टू में फिर थ्री ऐड करो, थ्री में फिर फोर ऐड करो। तो ऐसे ऐड कर करके तो मतलब बच्चों से वो एक्टिविटी करवा रहे थे। उस वक्त जो उनके क्लास में बच्चे बैठे थे गॉस, तो उनके दिमाग में मतलब ये कॉन्सेप्ट आया। तो वो देखो उस वक्त मतलब एट्थ नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ते होंगे, तो उस बच्चे ने बैठे बैठे क्लास में ये सारे फॉर्मूले तैयार कर दिए कि हम नंबर से कैसे प्ले कर सकते हैं। mathamatics से ये नहीं होता, कोई बर्डन नहीं है कि आप लोगों ने बस ये पढ़ना है, ये क्या करना है। इससे ना आप थोड़ा सीखो कि ये गेम है, इट्स लाइक अ गेम कि कैसे प्ले करते हैं, ठीक है। तो देखिए नंबरों से हम प्ले कर रहे हैं। तो ये हमारा हो गया फर्स्ट फॉर्मूला। ये भी हमें गॉस ने दिया कि जब भी आपको नंबर ऑफ टर्म्स पता करनी है, टोटल नंबर ऑफ टर्म्स, तो आप ये फॉर्मूला लगाओगे। जब उन्हीं टोटल नंबर ऑफ टर्म्स को ऐड करना है, ठीक है, तो आप ये दोनों फॉर्मूले से कोई भी लगा सकते हो। अगर आपके पास लास्ट टर्म है तो ये लगा दो, अगर लास्ट टर्म नहीं दी हुई क्वेश्चन में तो आप ये वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हो। तो आप लोगों को तो बच्चा लोग सिर्फ पढ़ना है, सिर्फ याद करना है, ठीक है। पर देखो मतलब गॉस जैसे मैथमेटिशियन वो क्लास में बैठे बैठे पढ़ते भी थे और पढ़ के मैथ बनाते भी थे। तो देखिए कितना डिफरेंस है, ठीक है। तो ये हमारा हो गया बेसिक यहाँ तक। अब बेसिक्स के बाद हम स्टार्ट करते हैं कि कैसे जो है नेक्स्ट पार्ट हम इसका करेंगे, exercise 5.1। First question exercise 5.1। तो यहाँ से हम 5.1 एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। तो first question here is a taxi fare after each kilometre when the fare is 15 rupees from the first kilometre and 8 rupees from additional kilometre. देखिए ये आपको एक सिचुएशन दे रखी है, इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग आपने ये बताना है क्या ये सिचुएशन Ap series को रिप्रेजेंट कर रही है या नहीं। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन इस सिचुएशन का। तो फर्स्ट किलोमीटर की बात करें, जो फर्स्ट किलोमीटर है उसका रेंट कितना है, तो उसका रेंट है फिफ्टीन रुपीज़, ठीक है। अब सेकंड किलोमीटर की बात करेंगे तो पहले का फिफ्टीन था, उसमें आठ रुपये एडिशनल लग रहे हैं, तो अगर एट रुपीज़ उसमें एडिशनल लग रहे हैं तो टोटल कितना होगा, दिस इज़ ट्वेंटी थ्री। सिमिलरली अब थर्ड किलोमीटर की बात करेंगे तो here it is fifth, ये कितना हो गया, दो किलोमीटर का ऑलरेडी आपका ट्वेंटी थ्री हो चुका है ना। अब थर्ड किलोमीटर में फिर ऐड कर दीजिए, this is thirty one. And similar अगर मैं फोर्थ की बात करूँ, this is fourth kilometre, तो यहाँ पे ये क्या आ जाएगा थर्टी वन प्लस एट, ऐसे ये बढ़ता चले जाएगा, this is thirty nine. तो देखिए आपकी सीरीज़ क्या बनी, series is fifteen then twenty three then thirty one then thirty nine. तो ऐसे आपकी ये सीरीज़ चलती जा रही है। और इस सीरीज़ को अगर आप ध्यान से देखोगे तो सभी के बीच में जो डिफरेंस है, कॉमन डिफरेंस जिसको बोलते हैं, वो सेम आ रहा है। तो इसका आंसर है yes, this is a AP series. तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो गया, फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट। अब इस फर्स्ट क्वेश्चन का जो सेकंड पार्ट है उसको देखेंगे, what is the second part here. तो here is your second question. तो इसी फर्स्ट क्वेश्चन का जो सेकंड पार्ट है इसमें बोला गया आपको, आपके पास एयर प्रेजेंट है किसी सिलेंडर के अंदर, ठीक है, उसको वैक्यूम पंप से निकालना है। जब भी आप उसको निकालोगे one by fourth of the remaining air in a cylinder at a time, कितना रिमूव करना आपको, जो आप रिमूव कर रहे हो this is one fourth of the air जो उसके अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। तो देखिए ये आपके पास एक सिलेंडर है, this is cylinder, ठीक है। इस सिलेंडर के अंदर कुछ एयर है, इसके अंदर क्या अवेलेबल है, सो एयर is here. तो इस एयर को आपने वैक्यूम पंप के थ्रू बाहर निकालना है, ठीक है। तो जैसे ही वन बाहर निकालोगे तो आपका हर बार वन फोर्थ पार्ट, जो वन फोर्थ पार्ट है, जो भी इसके अंदर एयर प्रेजेंट है उसका वन फोर्थ पार्ट निकलता चले जाएगा, ठीक है। तो इसका लेट करते हैं, लेट एयर प्रेजेंट, जो एयर प्रेजेंट है उसकी वॉल्यूम क्या रहेगी, एयर प्रेजेंट इन सिलेंडर, जो सिलेंडर के अंदर एयर प्रेजेंट है उसकी वॉल्यूम क्या रहेगी, उसकी वॉल्यूम मान लेते हैं हम कंसिडर एक्स, ठीक है। अब आफ्टर फर्स्ट पंप, जब आप फर्स्ट बार पंपिंग करोगे, फर्स्ट पंप, तो क्या करोगे, आपके पास इतनी एयर है और उसका फोर्थ पार्ट मतलब one fourth of the present, देखिए ये इतनी प्रेजेंट है, this is x, x is present, इतनी वॉल्यूम उसके अंदर है ना, ठीक है। तो उसमें से आप माइनस कर रहे हो one fourth part of the given volume, इसको माइनस कर दो तो कितना आएगा, इसको सॉल्व करने में एलसीएम आपका फोर आ जाएगा, इसके नीचे वन है, तो this is four x, four into x four x minus one into x is x, this is three x by four. तो इतनी एयर उसके अंदर बची। तो पहले जब आपने पंप नहीं किया था उसके अंदर इतनी एयर थी, तो पंप करने के बाद इतनी बची। तो चलो अब सेकंड पंप कर देखते हैं। After second pump, after second pump, जब आप दूसरी बार पंप को यूज़ करोगे, अभी देखिए इसके अंदर प्रेजेंट कितनी है, इसके अंदर है प्रेजेंट है थ्री एक्स बाय फोर, इतनी एयर उसके अंदर बची है, उसमें से आप कितनी निकाल रहे हो, तो इसका मतलब one fourth of the present, present आपकी कितनी थी, इतनी है, इसको निकाल रहे हो, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं, कितना आ जाएगा three x upon four minus ये थ्री एक्स अपॉन सिक्सटीन, इसको सॉल्व करेंगे एलसीएम लेके, एलसीएम इसका सिक्सटीन आ जाएगा। तो फोर के टेबल में सिक्सटीन कहाँ पे आता है, तो आंसर है फोर पे आएगा। तो फोर के ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे, this is twelve x. LCM आपको लेना आता है, एलसीएम कैसे लेते हैं, पहले फोर और सिक्सटीन का एलसीएम लेंगे ऐसे, ये आपको आता निकालना फोर और सिक्सटीन का, तो ये आपका टू पे जाएगा, two eight, so two one four, then ये सीधा आप फोर पे भी लिख सकते हैं क्योंकि लास्ट टर्म रह गई है, four two eight, eight two the sixteen, तो सिक्सटीन एलसीएम आ रहा है। उसके बाद नीचे वाले को नीचे वाले से डिवाइड करते हैं, फोर को सिक्सटीन पे डिवाइड करने पे this is your sixteen four, तो आंसर कितना आएगा, तो आंसर आपका फोर आएगा ना। जो आंसर आ रहा है उसको ऊपर मल्टीप्लाई करते हैं, four into three is twelve x. Similarly sixteen को सिक्सटीन पे डिवाइड करने पे वन आएगा, one into three is three x, तो कितना आंसर आ रहा है नाइन एक्स अपॉन सिक्सटीन। तो आपके पास ये तीनों टर्म्स आ चुकी हैं। सो, जब आपने पंप नहीं किया था आपके पास इतनी एयर थी, फर्स्ट पंप के बाद इतनी एयर बची, सेकंड पंप के बाद इतनी एयर बची। चलिए अब देखते हैं क्या ये Ap series में है या नहीं। इसकी पहले सीरीज़ बनाते हैं। सीरीज़ क्या बनी, अगर मैं सीरीज़ की बात करूँ तो सीरीज़ आपकी बन रही है, पहले एक्स है, then three x upon four, then nine x upon sixteen, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। सो आपकी सीरीज़ थी, series was x three x upon four, then nine x upon sixteen, तो ऐसी आपकी ये सीरीज़ बन गई, ठीक है। अब देखना है कि ये एपी में है कि नहीं। कैसे चेक करेंगे, पहले डिफरेंस निकालेंगे, डिफरेंस, ठीक है, कौन से वाला, this is first difference, difference D one पहले निकालते हैं। पहला डिफरेंस का फॉर्मूला क्या होता है, सेकंड टर्म में से आपका फर्स्ट टर्म माइनस करनी है, सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म, तो सेकंड टर्म कितनी है, this is three x upon four minus x, इसके नीचे वन लिख सकते हैं, सेकंड वाली में से फर्स्ट वाली माइनस करो तो एलसीएम कितना आ रहा है आपका फोर आ रहा है, तो ये आ जाएगा थ्री एक्स, ये फोर इधर चला जाएगा माइनस फोर एक्स, तो कितना आ जाएगा माइनस एक्स बाय फोर, ठीक है। एलसीएम लेना बार बार बोल रहे हैं, एलसीएम लेना सीख लो। फोर इंटू वन का फोर एलसीएम आएगा, इसमें क्रॉस भी कर सकते हैं आप, one into three is three x, four into x is four x, plus minus minus this is minus x by four, तो इतना डिफरेंस आ रहा है। अब सेकंड डिफरेंस निकालते हैं। सेकंड डिफरेंस के लिए आपको थर्ड टर्म में से सेकंड वाली माइनस करनी है, तो ये थर्ड टर्म है और ये सेकंड है, करो minus nine x upon sixteen, इसमें से माइनस करोगे आप three x upon four, LCM इसका आएगा सिक्सटीन, तो ये आ जाएगा नाइन एक्स, ये बन जाएगा ट्वेल्व एक्स, तो ये कितना आएगा थ्री एक्स अपॉन सिक्सटीन, तो ये डिफरेंस आ रहा है आपका, ठीक है। तो फर्स्ट डिफरेंस ये है और सेकंड डिफरेंस ये है, तो इन दोनों डिफरेंस को सॉल्व करने पे बताइए क्या दोनों डिफरेंस सेम आ रहे हैं, तो आंसर है बिल्कुल नहीं आ रहे, तो इसका आंसर है ये Ap series नहीं है, नो, ये वाली जो सिचुएशन है Ap series नहीं है, ठीक है। चलिए अब थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन का जो थर्ड पार्ट है, तो फर्स्ट क्वेश्चन का जो थर्ड पार्ट है इसमें आपको क्या दे रखा है, आपके पास एक कुआँ है, ठीक है, this is a well here, ठीक है। इस कुएँ में से आपको जो मिट्टी है वो बाहर निकालनी है, ठीक है। Digging, the cost of digging a well after metre of digging. तो हर एक मीटर, जब आप फर्स्ट एक मीटर निकालोगे ना, पहले एक मीटर पे, यहाँ से फर्स्ट एक मीटर की जो कॉस्ट है वो आपको पड़ रही है वन फिफ्टी की, वन फिफ्टी रुपीज़ लग रहे हैं अगर आप एक मीटर तक इस कुएँ की मिट्टी को बाहर निकलवाने के लिए आप किसी को बोलते हो, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट एक मीटर है, फिर नेक्स्ट एक मीटर है, हर एक मीटर के चार्जेस फिफ्टी फिफ्टी बढ़ रहे हैं, फिफ्टी फिफ्टी फिफ्टी, ठीक है। आपको बताना है क्या ये Ap series है या नहीं। तो आपको सिंपल दिख गया, जो फर्स्ट चार्जेस है, फर्स्ट चार्जेस, तो फर्स्ट चार्ज क्या आया आपका, फर्स्ट चार्ज आया आपके पास वन फिफ्टी, ठीक है। सेकंड चार्ज क्या आएगा, सेकंड टाइम जो चार्ज आएगा वो क्या आएगा, सेकंड टाइम आपके पास चार्ज आएगा फर्स्ट प्लस एडिशनल फिफ्टी, ये हो गया दो मीटर के लिए। जब दो मीटर की बात करें, फर्स्ट एक मीटर पे कितना चार्ज आया था वन फिफ्टी, दो मीटर पे कितना चार्ज आएगा वन फिफ्टी में स्क्वायर कर दो, ये आपका आ जाएगा टू हंड्रेड। अब तीन मीटर के लिए कितना चार्ज आएगा, तो जिस थर्ड चार्ज, मैं थर्ड चार्ज की बात कर रहा हूँ, तो तीन मीटर के लिए, तो इसमें क्या आएगा, दो मीटर के लिए कितना चार्ज आया था आपके पास दो सौ, उसमें भी पचास ऐड कर दीजिए, ये कितना आ जाएगा टू फिफ्टी। ऐसे ही फोर्थ मीटर, जब आप एक मीटर और पटवाओगे कुआँ, तो फोर्थ चार्ज क्या आएगा आपके पास, फोर्थ टाइम, ठीक है। तो तीन मीटर तक का आपका चार्ज ये आ चुका है और पचास इसमें और ऐड कर दीजिए, दिस इज़ थ्री हंड्रेड। अब यहाँ पर देखिए दोबारा से, पहली बार जब एक मीटर आपने इसमें से करवाया था, एक मीटर के चार्जेस थे वन फिफ्टी, और जो सेकंड है, सेकंड टाइम जो आपके चार्जेस आ रहे हैं, सेकंड टाइम सिर्फ पचास रुपये रेट बढ़ रहा है, तो वन फिफ्टी में फिफ्टी ऐड करेंगे टू हंड्रेड आ जाएगा। थर्ड टाइम फिर पचास रुपये रेट बढ़ गया, इसमें पचास रुपये रेट ऐड करो टू फिफ्टी आएगा, फिर इसमें पचास रुपये ऐड करो ये थ्री हंड्रेड आ जाएगा। तो ऐसे हर बार आपको fifty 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 rupees add करनी है, तो ये सीरीज़ बन जाएगी। अब चेक करो क्या ये सीरीज़ एपी में है, वन फिफ्टी, टू हंड्रेड, टू फिफ्टी और थ्री हंड्रेड। तो आप इसमें देख सकते हैं एवरी टाइम जो गैप आ रहा है ये फिफ्टी रुपीज़ का आ रहा है, तो yes it is Ap series, ठीक है। तो इसका थर्ड पार्ट हो गया। चलिए फोर्थ पार्ट को स्टार्ट करते हैं। See here the fourth question is the amount of money in the account every year when rupees ten thousand is deposited at compound interest eight percent per annum. जैसे ही आपने दस हज़ार रुपये बैंक के अंदर सबमिट करवाए तो आठ परसेंट के हिसाब से आपको हर साल में जो है कुछ इंटरेस्ट मिलेगा। इंटरेस्ट मिलने के बाद जो टोटल अमाउंट है दैट इज़ जो आपने सबमिट करवाए थे प्रिंसिपल और प्लस जो इंटरेस्ट मिला, तो अमाउंट क्या होती है, अमाउंट होता है प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। आपने कितना सबमिट करवाया और उस पर कितना इंटरेस्ट मिला, तो ये आपकी अमाउंट होती है। तो आपको हर साल अमाउंट मिलेगी, first year, second year, third year. आपने ये बताना है कि ये जो अमाउंट मिल रही है हर साल, जैसे आपने फर्स्ट ईयर ली, देन सेकेंड ईयर ली, देन थर्ड ईयर ली, क्या ये अमाउंट Ap series के अंदर है या नहीं। तो अमाउंट का जो फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स वो होता है P into one plus R upon hundred power n. तो ये अमाउंट का फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूले से हम अमाउंट को कैलकुलेट करेंगे। तो सी how to calculate, देखिए जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो कैसे हमें इसको कैलकुलेट करना है। तो फॉर फर्स्ट अमाउंट, अगर मैं फर्स्ट अमाउंट कैलकुलेट करूंगा, this is A one, this is my first amount. तो फर्स्ट अमाउंट की बात करेंगे, this is principal आपका था ten thousand rupees, this is one plus rate, rate आपको एट परसेंट दिया होता है अपॉन this is one, क्योंकि फर्स्ट ईयर के लिए जो आपका टाइम पीरियड रहेगा ये वन आपका टाइम पीरियड है, this is time period. Similarly second amount की बात करेंगे, this is ten thousand into one plus eight upon hundred, इसकी पावर टू। सिमिलरली अगर थर्ड टर्म की निकालेंगे, ten thousand into one plus eight upon hundred की पावर थ्री। तो ये ऐसे चलता रहेगा। चलो इसको सॉल्व करने पे, इसको सॉल्व करने पे, इसको सॉल्व करने पे आपके पास यहाँ पे कोई ना कोई टर्म्स आएंगी। जब आप इनको सॉल्व करोगे आप देखोगे ए वन और जो फर्स्ट डिफरेंस है, ये फर्स्ट डिफरेंस जो आएगा, अगर आप इस अमाउंट में से इसको माइनस करोगे, ए टू में से ए वन को माइनस करोगे वो कुछ और आएगा। सिमिलरली जब आप सेकेंड टाइम डिफरेंस निकालोगे, ए थ्री में से ए टू को माइनस करोगे, ठीक है, इसमें से इसको माइनस करने पे आपको कुछ और डिफरेंस मिलेगा, आपका डिफरेंस सेम नहीं आएगा। थ-, तीसरे साल के अमाउंट में से दूसरे साल के अमाउंट को माइनस करने पे जो डिफरेंस आ रहा है वो डिफरेंस सेकंड और फर्स्ट ईयर की अमाउंट का से बिल्कुल अलग होगा। तो ये भी Ap series नहीं है। तो इसका आंसर भी आप क्या लिखोगे, नो। तो चलिए इसको सॉल्व करके भी आपको बता देते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसको कैलकुलेट करने पे आपकी फर्स्ट अमाउंट जो आएगी ये बन जाएगा आपका हंड्रेड को वन से मल्टीप्लाई करोगे, this is hundred plus eight, ये पूरी टर्म बन जाएगी one hundred eight upon hundred, उसको वन थाउजेंड पे मल्टीप्लाई करने पे आपके पास ये आएगा। सिमिलरली सेकंड टर्म को सॉल्व करने पे ये आएगा, थर्ड टर्म को सॉल्व करने के ये अमाउंट आपको मिलेगी। अब माइनस करके देखिए, जब आप इन दोनों को माइनस करोगे तो आपके पास आंसर आएगा नाइन थ्री थ्री, जब आप इन दोनों को माइनस करोगे तो आएगा एट सिक्स फोर। तो देखिए ये दोनों अमाउंट जो रुपीज़ के अंदर निकली हैं, ये दोनों अमाउंट रुपीज़ के अंदर हैं, तो दोनों अमाउंट डिफरेंट है, तो इसका मतलब डिफरेंस सेम नहीं आ रहा है, तो ये Ap series नहीं है। So no, this question has no in Ap series. ठीक है, तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन दे रखा है आपको, write the first four terms of AP. आपने चार टर्म्स निकाली हैं, this is your first term, this is second term, this is third term and this is fourth term. देखिए फर्स्ट टर्म तो ए ही होगी, सेकंड टर्म के लिए फॉर्मूला क्या लगाओगे, सेकंड टर्म के लिए क्या लगाओगे ए प्लस वन डी, ठीक है, सेकंड टर्म के लिए वन आएगा। सिमिलरली थर्ड टर्म के लिए आप फॉर्मूला लगाओगे ए प्लस टू डी, ऐसे ही फोर्थ टर्म के लिए आप फॉर्मूला लगाओगे ए प्लस थ्री डी। तो जो आपको टर्म पूछी है उसमें से एक डी माइनस हो जाएगा। क्यों माइनस हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास टर्म का फॉर्मूला था A plus N minus one into D. जैसे यहाँ मैं एन को मैं फोर्थ पुट करूँगा, मैंने फोर्थ टर्म निकालनी है, ए ऐसे ही है, this is four minus one, N को फोर पुट कीजिए, फोर माइनस वन थ्री आ जाएगा, थ्री डी। तो इस तरह से हमारे पास फॉर्मूला बनता है, फोर्थ टर्म में थ्री आएगा। तो बस आपने ऐसे सीक्वेंस याद कर लेनी है, जो भी टर्म आप निकाल रहे हो उससे एक टर्म यहाँ पे माइनस करके लिखोगे, ठीक है। अब चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को। आपको फर्स्ट पार्ट था उसमें ए टेन दे रखा है, सो here A is ten, तो फर्स्ट टर्म आ गई। सेकंड की कैलकुलेशन करते हैं, ए जो है आपके पास टेन है, this is one, difference, difference आपके पास टेन है, तो ten plus ten is twenty. Third term निकालेंगे, थर्ड टर्म के लिए ए की जो वैल्यू है टेन है, दिस इज टू, एंड जो डी दे रखा है, D is again your ten, difference ten दे रखा था, दिस ये ट्वेंटी हो जाएगा, ट्वेंटी में टेन ऐड करोगे this is thirty. Fourth term के लिए ten plus term A plus three D, A की वैल्यू टेन और ये थ्री और डी यहाँ पर टेन, तो ये कितना आ जाएगा आपको फोर्टी। तो ये हमारी Ap series की फोर की फोर टर्म्स कैलकुलेट हो चुकी हैं। इसी तरह इसके हमने सेकंड और थर्ड पार्ट भी सॉल्व करेंगे। जब इसी का सेकंड पार्ट स्टार्ट करेंगे तो सेकंड पार्ट में आपको दे रखा है, सेकंड पार्ट के अंदर, सेकंड पार्ट के अंदर आपको ए की वैल्यू दी हुई है, दिस इज़ माइनस टू, और ये जो डी है, डी आपको दे रखा है, this is zero, difference zero है, तो ये तो बिल्कुल सिंपल हो जाएगा। This is first term, second term, third term and fourth term. तो फॉर्मूले फिर से लिख लो। फर्स्ट टर्म तो आपकी आ गई माइनस टू, सेकेंड टर्म का फॉर्मूला होता है A, this is A plus one D, third term का ए प्लस टू डी और थर्ड फोर्थ टर्म का ए प्लस थ्री डी। तो ये आपका फॉर्मूले लिख दिया आप लोगों ने, ओके। उसके बाद देखो डी तो ज़ीरो है, तो ये वाले टर्म ज़ीरो, ये वाली भी टर्म ज़ीरो और ये वाले टर्म भी ज़ीरो, क्योंकि ज़ीरो है तो ज़ीरो को किसी चीज़ से मल्टीप्लाई करो ज़ीरो हो जाएगा, तो हर बार आपका आंसर यही आएगा minus two minus two minus two, क्योंकि ये वाले टर्म तो है ही नहीं, ठीक है। अब थर्ड पार्ट की ओर बढ़ते हैं, सीधा third part of this one. Third part में आपको ए दे रखा है फोर और डिफरेंस दे रखा है minus three, A is four and difference is minus three, तो ये दे रखा है। चलिए अब इसको सॉल्व करेंगे इसी फॉर्मूला से। तो here first term, first term तो आपको दे ही रखी है फोर, सेकेंड टर्म क्या है, तो सेकेंड टर्म भी कैलकुलेट करते हैं। सेकेंड टर्म के लिए आप फॉर्मूला लगाओगे A plus one D, this is one D, one D की वैल्यू कितनी है माइनस थ्री, तो ये आ जाएगा, इसको सॉल्व करेंगे फोर, ये प्लस और माइनस माइनस हो जाएगा, one into three is three, this is one. Third term calculate करेंगे तो थर्ड टर्म के लिए four plus two D, formula two D होगा ना, तो ये आ जाएगा आपके पास फोर, ये plus into minus minus, three into two is six, तो इसकी वैल्यू आएगी माइनस टू। तो लास्ट में जो फोर्थ टर्म है उसको भी लिख देते हैं यहीं पर। तो फोर्थ टर्म का फॉर्मूला हो जाएगा ए, ए आपके पास फोर है, ए प्लस थ्री डी मतलब थ्री और डी की वैल्यू कितनी दी हुई है माइनस थ्री, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, फोर प्लस और minus minus, this is nine, ये आपका माइनस फाइव आ जाएगा। तो इसी के साथ हमारा जो सेकंड क्वेश्चन है इसका थर्ड पार्ट कंप्लीट हुआ। फोर्थ पार्ट, तो फर्स्ट टर्म तो आपको दे ही रखी है, दिस इज फर्स्ट टर्म. तो सेकंड टर्म के लिए आप क्या फॉर्मूला लगाओगे, this is A plus one d, one d आपको वन बाय टू है, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, माइनस वन ऐसी है, वन को इससे मल्टीप्लाई करने पे आपके पास वन बाय टू आएगा, ठीक है। टेक एलसीएम here, तो इसका एलसीएम टू आ जाएगा, two into minus one this is minus two, one into one this is one, ये आपका आ जाएगा minus one by two. Similarly third term निकाल लेंगे, थर्ड टर्म का फॉर्मूला होगा a plus two d, two d, d is here one by two, तो ये टू से टू कट जाएगा, यहाँ पे माइनस वन और यहाँ पे प्लस वन, ये कितना आ जाएगा ज़ीरो। तो फोर्थ टर्म, फोर्थ टर्म के लिए a plus three d, d आपका वन बाय टू है, this is one by two, तो एलसीएम लीजिए माइनस वन, ओके, यहाँ पे थ्री इंटू वन ये आपका थ्री आ जाएगा, डिवाइड बाय टू, ये बन जाएगा आपका this is minus two plus three upon two, ये आ जाएगा आपका वन बाय टू। तो ये आपके टर्म्स आ चुकी हैं, ठीक है। तो ये हमारा फोर्थ पार्ट। अब देखिए इसी का जो लास्ट वाला पार्ट है, this is fifth part. Fifth part को कैलकुलेट करते हैं। फिफ्थ पार्ट, फिफ्थ पार्ट में आपको ए की वैल्यू दे रखी है, this is zero point two five, ठीक है। डी की वैल्यू दे रखी है आपको minus zero point two five, this is minus zero point two five. चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं, इसकी कैलकुलेशन। तो फर्स्ट टर्म डियर आपको दे रखी है zero point two five, second term का formula this is a plus one d plus one into d, d कितना है ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, बट ये माइनस का है, ठीक है। अब इसको कैसे करेंगे, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, ये प्लस माइनस, यहाँ पे माइनस आएगा आपका और यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, तो दोनों टर्म्स सेम है, तो आंसर कितना आएगा ज़ीरो। थर्ड टर्म की कैलकुलेशन करेंगे, a plus two d, third term के लिए टू डी आएगा, this is minus zero point two five, इसको सॉल्व करेंगे zero point two five plus minus minus, ये बन जाएगा ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी, और इसको सॉल्व करेंगे this is minus zero point two five, plus minus minus होता है, माइनस करेंगे, साइन बड़ी टर्म का लगाओगे आप, ठीक है। Fourth term a plus third three d, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, और ये होगा किसका, माइनस का, तो ये बन जाएगा आपका zero point two five minus, ये बन जाएगा zero point seven five, plus minus minus, ये बन जाएगा ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो। तो ये आपकी फोर्थ टर्म में कैलकुलेट हो चुकी है। तो इसी के साथ जो हमारा सेकंड पार्ट कंप्लीट होता है। सेकंड पार्ट के बाद हम चलेंगे थर्ड पार्ट की ओर। तो देखते हैं थर्ड पार्ट में आपको क्या बोला है। तो थर्ड पार्ट में आपको दी रखी है Ap series, उस Ap series में से आपने फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस निकालना है। ये बिल्कुल बच्चों वाले क्वेश्चन है, तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए आपके पास Ap series ऑलरेडी ये बना, उन्होंने बोला एपी है, आपको चेक करने की जरूरत नहीं है, आपने सिर्फ फर्स्ट टर्म निकालनी है और कॉमन डिफरेंस निकालना है। तो फर्स्ट जो आपको सीक्वेंस दे रखी है this is three one minus one and minus three up to so on. तो फर्स्ट टर्म आपकी क्या होगी dear, this is your first term, ये आ गई। डिफरेंस कैसे निकालेंगे, अगर मैं डिफरेंस की बात करूँ, डिफरेंस का फॉर्मूला क्या होगा, सेकंड टर्म में से, सेकंड टर्म आपके पास फर्स्ट है, सेकंड में से फर्स्ट को माइनस कर दो तो ये कितना आ जाएगा माइनस टू। तो इसका फर्स्ट पार्ट हो गया। सेकंड पार्ट की बा-, बात, बात करते हैं। सेकंड पार्ट आपको दिख रहा है minus five Minus one, three and seven, ये आपके पास सेकंड पार्ट है। इसमें से भी अगर फर्स्ट टर्म लिखोगे, फर्स्ट टर्म इज your five, और डिफरेंस की बात करोगे, डिफरेंस कैसे निकालेंगे, सेकंड टर्म में से, सेकंड टर्म आपके पास कितनी है, माइनस वन, इसमें से माइनस करना आपने फर्स्ट टर्म को, फर्स्ट टर्म कितनी है माइनस फाइव, तो इसको सॉल्व करेंगे माइनस वन, ये माइनस माइनस प्लस, ये प्लस फाइव और ये आपके पास फोर आ जाएगा, तो ये हो जाएगा। चलिए थर्ड क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, इसी का थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट देखते हैं। थर्ड पार्ट में आपको दे रखा है दिस इज़ वन, वन के बाद आपका फाइव बाई थ्री, उसके बाद नाइन बाई थ्री और लास्ट में thirteen by three up to so on. तो फर्स्ट टर्म तो आपके पास आ गई, this is a, a is one, और डिफरेंस निकालना है। डिफरेंस आपका क्या होगा, सेकेंड टर्म में से ये आपकी सेकंड है, माइनस कर दीजिए फर्स्ट टर्म, ठीक है। तो यहाँ पर जब मैंने ब्रैकेट डाली थी ना, मैंने ब्रैकेट इसलिए डाली थी क्योंकि यहाँ पे ये वाला जो टर्म है मेरे पास माइनस में थी, ताकि हमें रीड करना अच्छा हो जाए ना, माइनस माइनस प्लस। यहाँ पर सारी टर्म्स प्लस में है तो मुझे ब्रैकेट डालने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे, this is five minus three को वन से करेंगे थ्री अपॉन थ्री, ये आज आपका है टू बाई थ्री। चलिए इसका फोर्थ पार्ट करते हैं। तो फोर्थ पार्ट क्या हो जाएगा, फोर्थ पार्ट में आपको दे रखा है zero point six, this is one point seven, one point seven, two point eight, three point nine. तो ये सीरीज़ दे रखी है। तो इसमें से फर्स्ट टर्म देखिए, फर्स्ट टर्म क्या आएगी आपकी, तो फर्स्ट टर्म तो आपकी आ चुकी है, this is zero point six. Difference निकालेंगे, डिफरेंस कैसे निकालेंगे, सेकंड में से, सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म निकाल दो, this is zero point six, इसको माइनस करने पे आपके पास वन पॉइंट वन आएगा। तो इसी का हमारा थर्ड पार्ट भी कंप्लीट हो गया। इसमें से हमने ए और डी निकालने थे। अब नेक्स्ट देखिए इसी एक्सरसाइज का फोर्थ क्वेश्चन। तो स्टूडेंट जो आपके पास फोर्थ क्वेश्चन दे रखा है ना स्टूडेंट्स, जो नेक्स्ट है हमारा एपी का फोर्थ क्वेश्चन, इसमें हमने चेक करनी है कि जो आपको सीरीज़ दे रखी है ये एपी के अंदर है या नहीं। अगर वो है तो उसकी जो नेक्स्ट थ्री टर्म्स है आपको और लिखनी है। इसके कुछ पार्ट पिक करते हैं, जैसे मैं पार्ट नंबर फिफ्थ पिक करना हूँ जो थोड़े डिफिकल्ट बन रहेंगे आपके लिए। ये आपको सीरीज़ कुछ ऐसे दे रखी है, ठीक है। तो मैं इसकी पहले सीरीज़ लिख सकता हूँ, this is two under root two, then three plus three under root three up to so on. तो ये ऐसे दे रखा है, ठीक है। ये बनेगा three, three plus under root two, three plus two under root two, three plus three under root two. तो ये ऐसे आपके पास सीरीज़ दे रखी है, ठीक है। तो चलिए चेक करते हैं कि ये एपी में है या नहीं। पहले फर्स्ट डिफरेंस निकालोगे, डिफरेंस के लिए आप इसमें से ये वाले टर्म माइनस कर दो, three plus under root two, second term में से फर्स्ट टर्म माइनस करो तो क्या आएगा, ये थ्री थ्री कट जाएंगे, ये प्लस का और ये माइनस का, आपके पास क्या बचेगा अंडर रूट टू, तो ये बचेगा। सेकंड डिफरेंस के लिए सेकंड टर्म में से सेकंड टर्म कौन सी है, three plus two under root two, ये आपके पास सेकंड टर्म है। सेकंड टर्म में से माइनस करनी होगी आपको, सॉरी सेकंड डिफरेंस के लिए third term, this is your third term, third term में से आपको माइनस करनी है सेकंड वाली, तो ये सेकंड टर्म है थ्री प्लस अंडर रूट टू, तो इसको माइनस करते हैं, सॉल्व कीजिए, three plus two under root two ऐसे ही आएगा, plus minus minus plus minus minus, तो ये आएगा, ये कट जाएगा, अब ये देखिए रूट, ये रूट की कैलकुलेशन, ठीक है। रूट की कैलकुलेशन है बिल्कुल उसी की तरह है जैसे वो आपने वेरिएबल की करती है। जैसे आप x में x ऐड कर सकते हैं तो टू एक्स होता है। अगर आप x में y ऐड करोगे तो ये तो कभी ऐड नहीं होते ना। तो जो वेरिएबल के रूल है एडिशन और सब्ट्रैक्शन के, वही रूल्स यहाँ पर भी लगेंगे। देखिए अंडर रूट के अंदर ये क्या है टू, अंडर रूट के अंदर यहाँ पर भी क्या है टू। तो अगर अंडर रूट के अंदर वाली टर्म्स सेम है तभी आप इसको ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। तो ये देखिए इसको आप रीड कर सकते हो, दिस इज़ टू एक्स, इसको आप ऐसे रीड कर सकते हो, ये आपका टू एक्स है, दिस इज़ टू, ये एक्स, अंडर रूट टू को एक्स मान लीजिए, दिस इज़ माइनस एक्स, तो टू एक्स में से एक्स माइनस करोगे एक्स ही आएगा ना, तो यही होगा टू अंडर टू में से ये वन है, जिसके बाहर कुछ नहीं वन होगा, टू अंडर टू में से वन अंडर रूट टू माइनस करोगे तो आंसर आएगा अंडर रूट टू। तो ये आपका सेकंड डिफरेंस आ जाएगा। तो डिफरेंस सेम आ रहे हैं तो ये Ap series है। अभी आपके पास फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, फोर टर्म दी थी, तो आपका फिफ्थ टर्म निकालनी है। तो फिफ्थ टर्म कैसे निकलेगी, ए प्लस फोर डी, तो ए आपके पास कितना है, this is your three plus four, D आपके पास अंडर रूट टू आया, ये आ जाएगा three plus four under root two. Similarly आपको सिक्स टर्म निकालनी है, सिक्स टर्म का फॉर्मूला होगा ए प्लस फाइव डी, तो this is your A, A is your here three five, D आपके पास कितना है, this is under root two, तो ये बन जाएगा three plus five under root two. तो सिमिलरली आप सेवन टर्म में निकाल सकते हो ए प्लस सिक्स डी, तो ए आपके पास थ्री है, सिक्स डी आपके पास अंडर रूट टू है, ये आ जाएगा three plus six under root two. तो ऐसे आपने नेक्स्ट थ्री टर्म्स लिख दी। हमारे पास कितनी टर्म्स गिवन थी, one two three four, four terms are already given. So next we have written fifth, sixth and seventh term. तो इस तरह के इसमें बहुत सारे पार्ट्स दिए हुए हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन को आपने इस तरह से सॉल्व करना है। चलिए कोई और पार्ट भी देख लेते हैं, अगर थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा आपके लिए तो मैं वो भी सॉल्व करके बता देता हूँ। तो मुझे और कोई टर्म, एक ये भी देख लीजिए अंडर रूट वाला क्वेश्चन, ये भी अंडर रूट वाला है, दिस इज ओके. ये क्वेश्चन जो रहेगा इसका ट्वेल्थ पार्ट है, this is under root two, then under root eight, then under root eighteen, under root thirty two, ठीक है। ये चेक करना है हमें। तो इसके लिए सबसे पहले स्टूडेंट्स इसको लिखना सीखो। ये तो अंडर रूट टू ऐसे ही रहेगा। एट को कैसे लिखेंगे, अंडर रूट एट, तो अंडर रूट एट को सॉल्व कीजिए। अंडर रूट एट को सॉल्व करेंगे एट ऐसे, ये प्राइम फैक्टर निकालेंगे इसके, तो ये जाएगा two, this is two, this is two one. तो ये एट जो है two into two into two हो गया। ये जो पेयर बन रहा है ना, ये वाला पेयर, इसको हम लिखेंगे बाहर। जो पेयर नहीं बना, ये पेयर नहीं बना, ये इसको लिखेंगे अंडर रूट के अंदर, ठीक है। तो ये जो रूट में हमें दो दो के पेयर बनाने होंगे, तो यहाँ पर एट को करेंगे, ये टू और टू का वन पेयर बन रहा है, इसको बाहर लिख लो। ये जो पेयर नहीं बना इसको रूट के अंदर। सिमिलरली अब एटीन को लिख के देखते हैं। अगर मैं एटीन की बात करूँ तो ये आएगा टू पे, this is nine, then three, ये थ्री पे जाएगा, देन थ्री वन। तो ये पेयर बन गया, इसको बाहर लिख लेंगे, ये बन जाएगा आपका थ्री अंडर रूट टू।
पेयर बना बाहर, ये पेयर नहीं बना अंदर। सिमिलर इसको आप लिखोगे फोर अंडर रूट टू, तो ये बन गया आपकी सीरीज। तो ये आपकी सीरीज बन चुकी है। अब एपी में चेक करनी है तो फर्स्ट डिफरेंस निकालो। फर्स्ट डिफरेंस के लिए सेकंड टर्म में से फर्स्ट माइनस करोगे, टू अंडर रूट टू में से one under root two minus करोगे, ये वही हो गया, this is two x. Two x में से वन एक्स माइनस करो तो वन एक्स ही आएगा, ये आ जाएगा डिफरेंस। सेकंड डिफरेंस की बात करूँ, सेकंड डिफरेंस थर्ड टर्म में से, ये थर्ड टर्म है आपके पास three under root two, third term में से सेकंड माइनस करो टू अंडर रूट टू, तो ये इसको पढ़ सकते हैं आप, थ्री एक्स में से टू एक्स माइनस करने पे वन एक्स आएगा, तो this is one under root two. Three under root two में से two under root two minus करने पे वन अंडर रूट टू आएगा। तो ए पी सीरीज में तो है ये। तो अब आपको क्या लिखनी है, आपको लिखनी है इसकी next three terms, one two three four, four terms दे रखी थी। अब देखते हैं फिफ्थ टर्म क्या होगी इसकी। Fifth term is a plus four d, six term क्या होगी a plus five d, seven term क्या होगी ए प्लस सिक्स डी, ठीक है। तो सभी में जो ए है, आपको क्वेश्चन में ए कितना दे रखा था, a given to you is under root, this is under root two, a I आपके पास अंडर टू है, तो yes it is under root two, और डिफरेंस भी आपका अंडर रूट टू आया, ठीक है। तो उसको सॉल्व करेंगे, this is plus four under root two, ये बन जाएगा five under root two. Similarly next term a आपके पास under root two, this is five, difference is under root two, तो ये बन जाएगा six under root two. Similarly seventh term under root two plus six under root two, तो सिक्स इसके बाहर वन है, six plus one is seven under root two. तो ये हमारी नेक्स्ट थ्री टर्म्स जो है हमने लिख दी हैं। तो इसी तरह से आप जो है पूरे इस एक्सरसाइज को सॉल्व कर सकते हैं। इस क्वेश्चन के बाद हम देखेंगे कि नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारे पास, ठीक है, 5.2 एक्सरसाइज के, वो कैसे हैं और उनको सॉल्व करेंगे। Next exercise is 5.2। Thanks for watching class.